Guys welcome to my S Y education for mission channel में स्वागत है गाइस। तो आज हम लेकर के प्रेजेंट हैं व्हाट इज़ वेरिएबल, चर का अर्थ एवं डेफिनेशन दोनों लेकर के प्रेजेंट हैं। फिर इसके बाद इसके टाइप्स के बारे में इंक्लूड करूंगी। तो यानी चर के जो है तीन चार पार्ट लगातार हम प्रोवाइड करेंगे। जुड़े रहिए चैनल पे। यदि न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि नोटिफिकेशन इजी से आपको प्रोवाइड हो जाए। तो देखते हैं यहाँ पर चर की क्या बताने वाले हैं गाइस हम, meaning, definition, for example, kinds of variable. तो ये सारे हम इंक्लूड करने वाले हैं, कहीं नहीं जाइए, लगातार आप वीडियो देखिए। देखिए इसकी मीनिंग क्या होती है। सबसे पहले मीनिंग को जानेंगे, इसके बेस को जानेंगे। कोई भी चीज़ जिनका मान बदले उसे चर कहा जाता है। आई होप दिस क्लियर हो गया होगा। कोई भी चीज़ हो उसका मान बदल जाए उसे ही हम क्या कहेंगे, चर कहेंगे। चर का सरल शब्दों में अर्थ होता है कि कोई ऐसी चीज़ जिसमें किसी एक या अन्य कारण से बदलाव आता रहता है। अर्थात चर कोई भी चीज़ जिसका मान बदले उसे चर कहा जाता है। डेफिनेशन की दृष्टि से इनकी जो है अर्थ एवं प्राकृतिक नेचर के बारे में भिन्न भिन्न विद्वानों ने जो है जो विचार व्यक्त किए हैं वह निम्नलिखित है, जो आइए हम आपको डिफाइन करके बताते हैं इसके डेफिनेशन के बारे में गाइस। तो यहाँ रहा डेफिनेशन किसके अकॉर्डिंग, डॉक्टर एमेटो के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये रहा। इसमें देखेंगे इन्होंने कहे हैं कि इनके शब्दों में वस्तुओं, घटनाओं या व्यक्तियों के मापन योग्य किसी भी गुण को चर कहा जाता है, जिसमें क्या हो, बदलाव होता रहता है, उसे ही हम क्या कहेंगे, चर कहते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट पे, कार्लिंग के अकॉर्डिंग देखेंगे, एक चर एक चिन्ह सिंबल है जिसमें अंक अथवा मूल्य अंकित किया जा सके। चर संख्यात्मक भी हो सकता है और गुणात्मक भी हो सकता है, ठीक है। चार्ल्स के अकॉर्डिंग देखेंगे तो चार्ल्स स्टैंगर जो है इनके अकॉर्डिंग देखते हैं कि चर से तात्पर्य उस गुण विशेषता से है जिसकी उपस्थिति भिन्न भिन्न व्यक्तियों में भिन्न भिन्न प्रकार की हो सकती है, जिसमें समय और स्थिति के हिसाब से भी बदलाव आ सकता है। यानी दोनों में क्या हो, डिफरेंट होता है, सेम नहीं हो सकता है, बदलाव होता रहता है। तो ये रहा। नेक्स्ट देखते हैं यम यस पैटर्न के अकॉर्डिंग। यहाँ पे देखेंगे चर जो है, चर से अभिप्राय किन्हीं दो या दो से अधिक श्रेणियों से युक्त किसी विशेष या विशेषता से है। प्रतिभागी श्रेणी विशेष जिससे संबंधित है के हिसाब से भिन्न दिखाई देते हैं गाइस। अब देखेंगे यहाँ पर रोबिन डोनीजो के अकॉर्डिंग गाइस यहाँ पे कि एक चर वह संप्रत्यय मात्र है जिसमें बदलाव आते रहते हैं, जिसे परिभाषित किया जा सकता है और जिसकी अपनी कुछ विशेषताएँ या गुण होते हैं। इन विशेषताओं या गुणों के तात्पर्य उन तत्वों से होता है जिनसे चर की रचना होती है और उन्हें, जिन्हें प्रदान संकलन से पहले ही परिभाषित कर लिया जाता है। प्रत्येक चर में कम से कम दो गुण अवश्य होते हैं। उदाहरण के लिए न, नर और नारी, यह दोनों लिंग नामक चर की श्रेणियों या विशेषताओं के घटक और विवाहित एवं अविवाहित वैवाहिक स्थिति नामक चर की श्रेणियाँ एवं गुण हैं। गाइस बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल के साथ इंक्लूड कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। शैक्षणिक स्तर, दूरी, आय, जाति, जनजाति, ऊंचाई, व्यवसाय तथा भार आदि भी चरणों के उदाहरण है। परंतु प्रोफेसर विद्यार्थी चालीस वर्षीय पाँच सौ शहरी निवासी आदि अपने आप में केवल मात्र गुण या विशेषताएँ हैं, चर नहीं, क्योंकि यह परिवर्तित नहीं होते हैं। ये रहा। अब गैरेट के अकॉर्डिंग देखेंगे, चरों से तात्पर्य उन गुणों या विशेषताओं से है जिनमें मात्रात्मक विभिन्नता झलकती है तथा जिनके एक या अन्य आयामों में बदलाव आता रहता है। उपर्युक्त परिभाषाओं से यह स्पष्ट होता है कि व्यवहारिक विज्ञान में किए जाने वाले अनुसंधान में प्रयुक्त चरों से तात्पर्य व्यक्ति, वस्तु, घटना या विचार विशेष के संप्रत्यय या जो है मानव रचना कृतियों की उन विशेषताओं या गुणों से है, होता है जिनमें जो है अनुसंधान की प्रयोजन और परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तन होते रहते हैं गाइस। अब देखते हैं इसमें कि इस प्रकार हम कह सकते हैं कि चर एक संप्रत्यय या मानस रचना कृति है जिनके गुण या विशेषताओं के मात्रात्मक तथा गुणात्मक मान परिस्थिति अनुसार बदलते रहते हैं। उदाहरण के लिए मतदाताओं के एक प्रतिदर्श को लेकर के सर्वेक्षण किया गया। प्रत्येक मतदाता जो है को एक एक कार्ड दिया गया। उस कार्ड के अनुसार यहाँ पे सर्वे किया जाएगा, जिसमें उन्होंने पहले तो अपना लिंग पुरुष या स्त्री अंकित करना था और फिर यह बताना था कि वे किस राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टी को अपना मत देना चाहते हैं। इस सर्वेक्षण का उद्देश्य यह देखना था कि क्या पुरुष या स्त्री होना पार्टी के प्रति विशेष रुझान का सूचक है।
इस उदाहरण में यह अच्छी तरह से समझा जा सकता है कि अनुसंधानकर्ता के सामने उनकी शोध समस्या में दो प्रकार के चर उपस्थित हुए। एक तो लिंग चर, जिससे कि दो श्रेणियों में पुरुष और स्त्री में विभक्त किया गया है, और दूसरा जो है चर पार्टी विशेष, जिसे तीन श्रेणियों जैसे कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी में विभिन्न सॉरी गाइस विभक्त किया गया है। और वहाँ पे हमें विशेष रूप से यह ध्यान रखना होगा कि चर और उसकी श्रेणियों में उचित अंतर बनाया गया है या बनाए रखे जा सकते हैं। बहुत ही सरल डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इंक्लूड किया जा रहा है। आई होप कि अंडरस्टूड हो रहा होगा गाइस। उदाहरण के जो है लिए पुरुष लिंग नामक चर के लिए प्रयुक्त दो श्रेणियों में से एक है और यह श्रेणी है, चर नहीं है। चित्रात्मक रूप में जो है चर और श्रेणियों में पाए जाने वाले अंतर को निम्न प्रकार से दर्शाया गया है। तो देखेंगे एक चर लिंग, दो श्रेणियां पुरुष स्त्री, ठीक है, एक चर लिंग है, दूसरा श्रेणी में पुरुष स्त्री। तो ये रहा है आज के लिए। नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर के प्रेजेंट होंगे इसके चर के प्रकार। Thanks for watching, God bless you. जाते जाते रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल जो घंटी है उसे दबा दिया करिए ताकि वीडियो जैसे ही अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन इजी से प्रोवाइड हो जाएंगे।